आए जी रिकैप करें कंसोलिडेशन। बहुत कुछ हमने इसमें ऐड ऑन किया है, लेकिन चंद वेरी क्रूशल पॉइंट्स जो आपको एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से सामने रखने हैं, उनको मैं एक दफ़ा रिपीट कर रहा हूँ ताकि आपको आइडिया हो जाए कि मिनिमम रिक्वायरमेंट जो है वो तो ये है। मैक्सिमम में तो कोई लिमिट नहीं है, लेकिन एटलीस्ट इतना तो आना ही चाहिए। नंबर वन है कि आप सबसे पहले ग्रुप स्ट्रक्चर बनाकर देखें क्या है, कि holding, subsidiary, sub subsidiary, associate की परसेंटेजेस क्या हैं। Number two, date of acquisition. ये इसलिए ज़रूरी है कि फ्रॉम दिस डेट ऑनवर्ड आपकी इनकम शुरू हो जाएगी, उससे पहले जो प्रॉफिट्स वगैरह हैं वो आपका शेयर, उसमें आपका शेयर नहीं है, बहुत ज़रूरी है। इसी तरह fair value adjustment on acquisition, यानी आप अगर किसी कंपनी के शेयर ख़रीदने जा रहे हैं तो आप उसके नेट एसेट ख़रीद रहे हैं ना, तो उन नेट एसेट्स की फेयर वैल्यू कैलकुलेशन करनी पड़ती है। तो ये भी बहुत ज़रूरी है क्योंकि आप एक कंपनी ख़रीद रहे हैं तो उसके एसेट की रियल वर्थ क्या है उसकी फेयर वैल्यू करना पड़ती है। अच्छा, इस उसकी बेस पर आपने फिर डिटरमिन करना है कंसिडरेशन को कि पैसे कितने देने। अब देखिए पैसे कितने देने पहली बात ये, देने कैसे हैं ये दूसरी बात है। जैसे मैंने अभी इस क्वेश्चन में भी था कि आपने कुछ शेयर इशू कर दिए और कुछ कैश दे दिया, और मैंने पूरा सवाल आपको करवाया है कि परचेज कंसिडरेशन में अगर कोई कंटिजेंसी इन्वॉल्व है तो उसको कैसे इनकॉर्पोरेट करना है। तो that is again important question कि कंसिडरेशन की कैलकुलेशंस क्या है। और उसके बाद आपने जो एडजस्टमेंट्स हैं, there are number of them, as I said हमने कोशिश की है काफ़ी कवर करने की, लेकिन मिनिमम जो रिक्वायरमेंट है अनरियलाइज प्रॉफिट ऑन इन्वेंटरी, और ये जो सेलर है उसकी बुक्स में आएगा, और उसकी बुक्स में आता है तो फिर माइनॉरिटी इंटरेस्ट का भी इम्पैक्ट आता है उसमें, क्योंकि माइनॉरिटी को फिर उतने पैसे कम मिल रहे होंगे। इसी तरह सेल और प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट में इंटर कंपनी में अगर सेल है तो उसमें भी जो अनरियलाइज प्रॉफिट है उसको रिवाइड करना है। इसी तरह डेप्रिसिएशन की जो एडजस्टमेंट है उसको लेकर चलना है। और फिर इंटर कंपनी में जो रिसीवेबल्स पेएबल हैं, इनकम एक्सपेंस हैं, सर्विसेज दे रहे हैं आप, उससे पैसे मिल रहे हैं, वो पैसे दे रहे हैं, तो आपने वो तमाम इंटर कंपनी बैलेंसेस को रिकनसाइल करना है और वो अल्टीमेटली क्लोज हो जाएंगे। यानी एक कंपनी कहती है मैंने आपके दस देने हैं, तो दूसरी कंपनी कहती है मैंने आपसे दस लेने। ये नहीं है कि एक कहे कि मैंने आपसे दस लेने, वो कहती है मैंने तो आपके सात देने, ऐसा नहीं हो सकता। आपने रिकनसाइल करना है और जब तक वो रिकनसाइल नहीं होगा वो राइट ऑफ नहीं हो सकते। और फिर इसमें जो मेन चीज़ है वो है वर्किंग ऑफ गुडविल। गुडविल के बारे में बस इतनी सी बात ध्यान में रखिए कि अगर कंसिडरेशन आप ज़्यादा पे कर रहे हैं।
आपके नेट एसेट्स की वर्थ से, तो गुडविल क्रिएट होगी। लेकिन अगर आप कंसिडरेशन कम पे कर रहे हैं और नेट एसेट्स की वर्थ जो है आपको ज़्यादा मिल रही है, तो वो नेगेटिव गुडविल कहलाएगी। और इसके बारे में मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया था कि नेगेटिव गुडविल के बारे में है कि आप रिवाइज रिवर्स करें, फिर से फिर से, से देखें कि जो वैल्यूज़ ली हैं एसेट्स की वो राइट हैं कि रॉन्ग हैं। तो ये पहला काम कि गुडविल जो है, और ये गुडविल ज़रूरी नहीं है कि बैलेंस शीट में ही जाए। अगर एग्जामिनर सजेस्ट करता है जिसको राइट ऑफ कर दें तो आप इसको स्टेट रिजर्व के अगेंस्ट राइट ऑफ कर सकते हैं। इसी तरह अगर वो कहता है इसको ग्रेजुअली राइट ऑफ करें तो वो भी पॉसिबल है, लेकिन एग्जामिनर जो कह रहा है वो करना है आपने। नॉर्मली तो ये है इसके बारे में गुडविल के कि आपने एवरी ईयर एंड इसको रिव्यू करें कि कहीं इसमें इम्पेयरमेंट तो नहीं हो रही। अगर इम्पेयरमेंट हो रही है तो देर एंड then impairment करके प्रॉफिट को चार्ज कर दें। लेकिन ये पॉसिबिलिटी नहीं है कि गुडविल बढ़ जा रही है, बढ़ेगी बढ़ेगी नहीं, घटेगी, यानी उसको कम ही होना होगा, यानी उसको राइट ऑफ ही करना होगा, अल्टीमेटली बैलेंस शीट से निकालना होता है। और उसके बाद जो आपने जो स्टेटमेंट्स बनानी है, हाँ जी, वो आपके देखें वो तो है जी, इनकम स्टेटमेंट भी है, बैलेंस शीट भी है, चेंज इन इक्विटी स्टेटमेंट भी है, और मैंने आज आपको कैश फ्लो स्टेटमेंट भी बना दी। फिर इसमें आपकी जो जो है जॉइंट वेंचर्स की बात थी वो भी हमने कर ली, एसोसिएट कंपनी की बात भी कर ली, ये सारा कुछ हमने किया। तो ये सारा कुछ जो है आपने स्टडी किया, लेकिन इसमें से जितना भी आप कंप्रीहेंड कर सकते हैं, एग्ज़ाम में इतनी ज़्यादा डिटेल में तो नहीं आएंगी ये चीज़ें, लेकिन बहरहाल पोर्शन में आएंगी, छोटे छोटे सवाल बनेंगे जिसमें आपको बताना पड़ेगा। अच्छा, इसमें जो चीज़ें कवर नहीं हुई, आप कहेंगे ये अभी भी कवर नहीं हुई, यस। सबसे पहले है piece meal acquisition. Piece meal acquisition का मतलब ये है कि आप स्ट्रेट अवे मार्केट से जाके सेवेंटी परसेंट शेयर नहीं ले सकते, पॉसिबल ही नहीं है। आप ग्रेजुअली ख़रीदेंगे। तो जब आप ग्रेजुअली ख़रीद रहे हैं तो कभी आपने दस परसेंट लिए, फिर बीस परसेंट लिए, फिर तीस हो गया, फिर चालीस, मतलब इस तरह से ख़रीद रहे हैं। तो द क्वेश्चन अराइज कि जी आपका कंट्रोल कहाँ से शुरू होगा। यूजुअली आप कहेंगे जहाँ से फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा हम शेयर ख़रीदेंगे, लेकिन क्वेश्चन इज़ आपने अगर पहले से टारगेट किया हुआ है कि हमने एटी परसेंट तक जाना है, तो इट मीन्स कि आपको कंसीडर करना पड़ेगा, क्योंकि सब्सटेंस क्या है कि आपने एटी परसेंट तक जाना है। इसलिए फिर हमें उसमें एक बड़ी लंबी चौड़ी कैलकुलेशन करनी पड़ती है कि कब से हम प्री एक्विजिशन प्रॉफिट तसव्वुर करें और पोस्ट में जाएं। तो that is a problem in piecemeal acquisition.